हेलो एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल इंजीनियरिंग कैप्सूल्स में। और ये हमारा फोर्थ लेक्चर है। थोड़ा लेट हो गया क्योंकि पिछले दिनों हम बाकी टॉपिक्स के ऊपर काफ़ी हमने वीडियो कवर की थी, तो जो Highway Engineering के लेक्चर्स हैं थोड़े डिले हो गए। ये फोर्थ लेक्चर है, ट्वेंटी सेवन्थ क्वेश्चन से मैं मल्टीपल चॉइस जो है वो स्टार्ट करने जा रहा हूँ अगले। और आप क्वेश्चन देख लीजिए। अगर आपने अभी तक पिछले तीन वीडियोस नहीं देखे तो पहले उन तीन वीडियोस को देखिए, फिर ये चौथा लेक्चर आपको समझ आना शुरू हो जाएगा। Size of the stone used on road road must be in due proportion to the space occupied by the wheel of the ordinary dimension on a smooth level surface. This point of contact will be found to be longitudinally about 25 millimeters and every piece of the stone put into a road which exceed 25 millimeters in any of its dimension is mischievous. ये स्टेटमेंट किसने दी थी? ये स्टेटमेंट मैकडम ने दी थी, करेक्ट है। For the water bound macadam road the recommended camber is. Water bound macadam road के लिए जो रिकमेंडेड कैम्बर है वो कितना होगा? तो ये, ये है one in thirty to one in forty eight, इसका ऑप्शन है बी। अब ये कैम्बर क्या होता है? कैम्बर आपने देखा होगा जो रोड्स होती हैं ये बीच में से थोड़ी सी उठी हुई होती हैं, यानी साइड से इसकी साइड्स के मुकाबले सेंटर से आपको हल्की सी कर्व्ड दिखेगी, मतलब बीच में से जो उठा हुआ पोर्शन होता है उसको कैम्बर कहते हैं। ये बेसिकली इसलिए इसको रोड, रोड को सेंटर से थोड़ा सा ऊंचा रखा जाता है क्योंकि बारिश का पानी जब इस पर पड़ता है तो उसको साइड पे ड्रेन करने के लिए, ड्रेन आउट करने के लिए, ताकि पानी जो है उसके ऊपर खड़ा ना रहे, क्योंकि खड़ा हो जाएगा तो पानी जो है वो परकोलेट कर जाएगा, ज़मीन के अंदर चला जाएगा। और जो ये जो रोड के जो जिनसे भी रोड बनी हुई है, जैसे एग्रीगेट्स हैं, उनके बीच में ये गैप्स क्रिएट करेगा, स्पेस क्रिएट कर देगा, जिसकी वजह से वो वीक हो जाएगी और गाड़ी के लोड की वजह से टूट जाएगी। अब बात करते हैं next twenty ninth, according to the Telford, Telford के according the size of the stone at the centre varied from 160 millimeters to 200 millimeters and gradually decreased to 75 millimeters to 125 millimeters towards the hunches. The center, uh, central 6 meter width of the road was covered with the two layer of the stones about 100 millimeters and 50 millimeters respectively. Size of the stone used was of 63 millimeters diameter. All of the above. तो ये सारी स्टेटमेंट्स जो हैं वो टेलफोर्ड ने दी थी। पिछली थर्ड वीडियो में, जो थर्ड लेक्चर है उसमें मैंने ये टेलफोर्ड और मैकडम दोनों की कवर की थी, तो आप देख सकते हो वहाँ के जाके। In Telford construction the size proportion Were made up of only one layer of the broken stone and levelled off to give a camber not greater than one in sixty. Telford construction में जो साइड पोर्शंस होते हैं were made up of only one layer, एक ही लेयर के बनते हैं ऑफ द ब्रोकन स्टोन, टूटे हुए पत्थरों के, and levelled off to give a camber not greater than one in sixty. उसको लेवल किया जाता है कैम्बर देने के लिए। कितना कैम्बर देने के लिए उसको लेवल किया जाता है? One in sixty, not greater than one in sixty. ठीक है। इकतीसवां question, thirty one, the camber of the drainage of the surface water was first introduced by. Camber सबसे पहले किसने इंट्रोड्यूस किया था पानी को ड्रेन करने के लिए? सरफेस वाटर जो ज़मीन पे पानी होता है उसको ड्रेन आउट करने के लिए, ताकि वो सड़क पे ना खड़ा रहे, कैम्बर सबसे पहले किसने दिया था? तो इसका है टेरिसा ग्वेट। अब इसका देख लेना प्रोनाउंसिएशन क्या बनती है, तो इसका ऑप्शन है B. National highway act 1956 came into force from. National highway act आपको एक्ट्स मैंने पढ़ाया पढ़ाया था, नेशनल हाईवे एक्ट भी 1956 में जो आया था, कम इनटू फोर्स फ्रॉम कब से? 1957 में, 1956 में बना था और इसको इम्प्लीमेंट कब किया था? 15 अप्रैल 1957 में ये इम्प्लीमेंट हो गया था, ठीक है, इंडिया में। तो नेशनल हाईवे एक्ट 1956 जो है 15 अप्रैल 1957 में हुआ था। In water bound macadam roads, water bound macadam roads में सबसे पहले small broken stones are laid into two layers, जो छोटे टूटे पत्थर होते हैं उसको दो लेयर्स में रखा जाता है। Voids between the stones are filled by the stone dust, जो गैप रह जाते हैं, जो वॉइड्स रह जाते हैं पत्थरों के बीच में, उसको स्टोन की डस्ट के साथ फिलअप किया जाता है। Camber for the drainage is given at the formation level itself, camber को दिया जाता है फॉर्मेशन लेवल पे। तो ये सभी पॉइंट्स जो हैं ये सही हैं वाटर बाउंड मैकडम के केस में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है इसको देख लेते हैं हम। The total annual cost of the highway transportation may be expressed as. अब इन क्वेश्चंस पे बेसिकली हमने थ्योरी नहीं पढ़ी, लेकिन आप इनको याद रख सकते हो इसके according. Total annual cost of the highway transportation, highway transportation की जो टोटल सालाना कॉस्ट है उसको किस तरीके से, किस फार्मूले से हम एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो इसका फार्मूला बनता है A is equal to B plus C N. अब A is equal to B plus C N का क्या मतलब है, जिसमें बी जो है ये एनुअल कॉस्ट ऑफ हाईवे है, मतलब साल की जो कॉस्ट है हाईवे की वो कितनी है, वो है बी।
सी जो है वो यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रही है annual cost of the vehicle operation. Single vehicle को चलाने के लिए, गाड़ी चलाने के लिए पेट्रोल लगता है ना, ऑपरेट करने के लिए गाड़ी को जो साल में खर्चा आ रहा है वो सी के साथ उसने लिया है। N is the total number of the vehicles on the road per year. पूरे साल में कितने गाड़ियाँ उस सड़क को इस्तेमाल कर रही हैं, उस सड़क पे चल रही हैं, उसको एन के साथ रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो ये फार्मूला है A is equal to B plus C N. The unit cost of the transportation on a section of the highway may रफली be calculated by unit cost of transportation. Transportation एक यूनिट, एक यूनिट की कितनी कॉस्ट होगी, ठीक है। यूनिट का मतलब अब यहाँ पे यूनिट वो गाड़ी को भी ले सकता है, गाड़ी, एक गाड़ी को चलाने के लिए कितना आपका खर्चा आएगा, मतलब ट्रांसपोर्टेशन के लिए कितना जो है हमारा साल का कॉस्ट बन रहा है वो यहाँ पे बता रहा था। Unit cost of the transportation on a section of highway may be रफली be calculated by A U is equal to A upon N L. L is equal to the length of the highway in kilometres. According to Indian Road Congress, Indian Road Congress के हिसाब से maximum width of the road vehicle is, तो इंडियन रोड कांग्रेस के हिसाब से हमारी जो सड़क है उसकी, sorry, maximum width of a road vehicle, road vehicle जो गाड़ी है उसकी मैक्सिमम चौड़ाई कितनी होनी चाहिए, मतलब ये स्टैंडर्ड है 2.25 mm से ज़्यादा, सॉरी मीटर से ज़्यादा आपकी गाड़ी की चौड़ाई नहीं होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे याद रखिए दो डायमेंशन, एक तो होती है गाड़ी की लंबाई, बस सबसे लंबी होती है, ठीक है, उसके बाद अलग-अलग गाड़ियाँ जो हैं उनकी अलग-अलग लेंथ होती है, लेकिन विड्थ की बात कर रहा है यहाँ पे, यानी चौड़ाई की बात कर रहा है, क्योंकि चौड़ाई को सड़क के हिसाब से रखा जाता है। तो अब सबसे चौड़ा या तो ट्रक हो सकता है या फिर बस हो सकती हो, इसकी जो मैक्सिमम, अ, विड्थ है वो 2.25 से ज़्यादा नहीं रखी जाती। Thirty seven, on the recommendation of Indian Road Congress the national highway should be, should have a 2 lane traffic at least dash width with minimum 2 meter width, uh, wide shoulder on each side. तो national highway should have 2 lane traffic at least 4 meter, 6 meter, 8 meter या 10 meter. Should have a 2 lane traffic at least 2 lanes होनी चाहिए, wide at least dash wide and minimum 2 meter wide shoulders भी प्रोवाइड करने हैं। तो ये पूछ रहा है कि 2 लेन जो प्रोवाइड करनी है उनकी कितनी कितनी विड्थ होनी चाहिए। एक सेकेंड इसको देख लेते हैं इसका आंसर।
ये वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस हैं, वैल्यूज बेस्ड क्वेश्चंस को आपको पूरा तरह से अच्छे तरीके से याद रखना पड़ेगा। तो थर्टी सेवन्थ का क्वेश्चन था, सी है इसका आंसर। तो इसका आंसर है सी, यानी एट मीटर आपकी जो लेन है उसकी विड्थ होनी चाहिए, at least eight metre width. On the recommendation of Indian Road Congress the national highway should have a two lanes, दो लेन होनी चाहिए जिसकी विड्थ एटलीस्ट एट मीटर होनी चाहिए। लेकिन पूरी तरह से एट मीटर नहीं होती, ये कम होती है थोड़ी, सेवन पॉइंट समथिंग मेरे हिसाब से होती है, और पूरी एट मीटर इन्होंने यहाँ पे मेंशन की हुई है। The state highway should have eight metre wide carriage way, state highway का आठ मीटर का कैरेज वे होना चाहिए, दो मीटर उसमें शोल्डर्स होने चाहिए साइड पे, बिल्कुल सही है। In order to give satisfactory service throughout the year the road surface should have a good carriage way, have a good gradient, have a good wearing surface, all of these. In order to give satisfactory service, अच्छी तरीके से सर्विस देने के लिए पूरे साल तक जो रोड सरफेस है वो कैसी होनी चाहिए? Should have a good carriage way, उसका कैरेज वे भी अच्छा होना चाहिए, स्मूथ ग्रेडियंट, ग्रेडियंट अच्छा देना है आपको उसको, और have a good wearing course surface, उसकी वेयरिंग सरफेस यानी ऊपर जो ब्लैक टॉपिंग है वो अच्छे से होनी चाहिए, बिल्कुल सही है, सभी पॉइंट सही हैं। चालीसवां क्वेश्चन है, the top of the ground on which the foundation of the road rest is called as. जो टॉप सरफेस होती है, top of the ground, sorry ground जो है, ग्राउंड पे पहले आपको पता है जब सड़क बनती है तो पहले ग्राउंड को साफ़ किया जाता है और उसको पहले प्रिपेयर किया जाता है रोड को बिछाने के लिए। तो जो पहली लेयर बनाई जाती है उसको सब ग्रेड कहा जाता है। सब ग्रेड को अच्छे से साफ़ करने के आ, मतलब अच्छे से प्रिपेयर करके फिर आगे बेस कोर्स बनता है और उसके बाद आप ऊपर ब्लैक टॉप टॉपिंग करते हो। तो इसने पूछा ग्राउंड वाला जो पोर्शन है, टॉप जो है ग्राउंड, उसके ऊपर से घास को निकाल के जब उसको प्रिपेयर किया जाता है उसको क्या बोला जाता है? उसको सब ग्रेड बोला जाता है। Foundation of the road is also called, foundation जो होती है रोड की उसको सो आ, सोलिंग कहते हैं, बेस कहते हैं। फाउंडेशन जो है सड़क की उसको सोलिंग कहते हैं, बेस कहते हैं, आइदर ए और बी, नन ऑफ these. तो इसका सी ऑप्शन है, ए भी कह सकते हैं उसको, बी भी कह सकते हैं। Super structure of the road, अब सुपर स्ट्रक्चर सब स्ट्रक्चर आप जानते हो, जो मिट्टी के नीचे बनता है उसको सब स्ट्रक्चर कहते हैं, जो मिट्टी से ऊपर बनता है उसको सुपर स्ट्रक्चर बोलते हैं। तो जो सुपर स्ट्रक्चर सड़क का होता है उसको क्या बोलेंगे? वेयरिंग लेयर कहेंगे, वेयरिंग कोर्स कहेंगे, रोड सरफेस कहेंगे, या एनी वन ऑफ these बोल सकते हैं। फिलहाल इसने तो वेयरिंग कोर्स को, वेयरिंग कोर्स तो बोलते ही हैं, ठीक है, तो वेयरिंग कोर्स को ही इसने यहाँ पे टिक किया हुआ है। When the Bearing capacity of the soil is poor. अगर मिट्टी की जो कैपेसिटी है बियर करने की, यानी लोड को लेने की, वो कम है। The intensity of traffic is high, और ऊपर जो ट्रैफिक है, जो गाड़ियाँ चल रही हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, उनका लोड बहुत ज़्यादा है। An additional layer is provided between the soling and the subgrade. Subgrade और सोलिंग दोनों के बीच में एक लेयर डाली जाती है। The additional layer is called, यानी बेस कोर्स और सब ग्रेड। सब ग्रेड तो हो गया जो मिट्टी है जिसको आपने प्रिपेयर किया हुआ, लेवल किया हुआ, उसके ऊपर मैंने आपको कहा था बेस कोर्स होता है, लेकिन इन दोनों के बीच में भी एक लेयर आती है। अगर ट्रैफिक ज़्यादा हो जाए, उस एडिशनल लेयर को सब बेस कहा जाता है, ये आपने याद रखना है। तो नीचे सब ग्रेड होता है, उसके ऊपर सब बेस होता है, उसके ऊपर बेस कोर्स बनता है। The strength and the durability of the road depends upon its sub grade. जो स्ट्रेंथ है और ड्यूरेबिलिटी है सड़क की, वो उसके सब ग्रेड पे डिपेंड करती है, ये बिल्कुल सही है। The thickness of the base is not, is no case should more than the thickness of the base. Base की जो थिकनेस है वो नहीं होनी चाहिए ज़्यादा, किससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए? थिकनेस ऑफ द बेस. इसकी थिकनेस जो है ये थर्टी सेंटीमीटर से ज़्यादा मोटी लेयर आप नहीं डाल सकते बेस की। Should be more than, in no case should be more than, ज़्यादा नहीं होनी चाहिए थर्टी सेंटीमीटर से। Highest point on the road surface is called, जो सबसे हाईएस्ट ऊंचा पॉइंट होता है रोड सरफेस में उसको क्या कहा जाता है? उसको कैम्बर कहा जाता है। Function of the road base is to transmit the load of the traffic from the dash to the subgrade. अब ये जो रोड बेस है इसका फंक्शन क्या है? Base is to transmit the load, load को ट्रांसमिट करना है of the traffic from the dash to the subgrade. Subgrade देखो बेस कोर्स ऊपर होता है, तो बेस कोर्स से हमको सब ग्रेड तक ट्रांसफ़र करना होता है, तो फ्रॉम सोलिंग होता है, सोलिंग से हम सब ग्रेड में करते हैं, लेकिन सरफेसिंग भी इसी में आता है। बाकी ऑप्शन इसने दिए ही नहीं है इसमें, इसमें दो ही ऑप्शन इसने मेंशन किए हैं। अगर सरफेस की बात कर रहा है, सरफेस के बाद नीचे उसके बेस आता है ना, ऊपर सरफेस होती है, नीचे मतलब रोड सरफेस, फिर उसके नीचे हमारा बेस कोर्स होता है जिसको ये सोलिंग बोल रहा है, और उसके नीचे हमारा सब बेस होता है और उसके नीचे सब ग्रेड होता है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा ऑप्शन इसमें दो ही दिए हुए हैं और दोनों ही करेक्ट लग रहे हैं। The road surface should be, road surface क्या होनी चाहिए? देखो इम्परवियस, इम्परवियस का मतलब होता है जो जो पानी को नहीं अपने में से पास होने देती, that is called the impervious. यानी ये पानी को अंदर से अंदर नहीं जाने देगी, ऊपर ही रखेगी, अपने में से पास नहीं होने देगी। ड्यूरेबल होता है जो वेदरिंग एजेंसीज जैसे बारिश, धूप, गर्मी, ठंड, इनके अफेक्ट को, क्योंकि मटेरियल जो होता है वो इसकी वजह से उसमें चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं, वॉल्यूमेट्रिक चेंज या अलग-अलग तरह के चेंज, तो उस, उसके अफेक्ट को जो रेजिस्ट कर सकता है उस, उसी प्रॉपर्टी को मटेरियल की ड्यूरेबिलिटी कहते हैं। तो ये रोड ड्यूरेबल भी होना चाहिए, स्टेबल भी होना चाहिए, स्टेबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है, सारे पॉइंट सही हैं। The slope of the line joining the crown and the edge of the road surface is known as the slope of the line joining the crown. Crown वही है जो कैम्बर का हाईएस्ट पॉइंट है, उसको क्राउन कहते हैं। और ये जो स्लोप है साइड से जो क्राउन के साथ जुड़ता है, मैं रोड की पूरी क्रॉस सेक्शन को अगर आप देखते हो तो साइड से लेकर जो उसके टॉप तक का जो है and the edge of the road surface is known as, उसको क्रॉस फॉल कहते हैं, क्रॉस स्लोप कहते हैं, कैम्बर कहते हैं, या एनी वन ऑफ दीज। तो इसमें से सभी को इसने टिक किया हुआ है। वैसे उसको क्रॉस स्लोप कहा जाता है पूरी तरह से, कैम्बर भी कहा जाता है, क्रॉस फॉल भी कहा जाता है। The camber of one in thirty means that for a thirty metre wide road, अगर चौड़ाई उसकी तीस मीटर है, the crown of the road will be dash above the edge of the road, एक मीटर होगा, ठीक है। इसका ऑप्शन जो है वो एक मीटर है, क्योंकि वन इन थर्टी का क्या मतलब है कि तीस मीटर अगर उसकी चौड़ाई है तो एक मीटर उसकी हाइट होगी, तो हर तीस मिनट मीटर के लिए आपको एक मीटर की चौड़ाई रखनी है, ठीक है। एक मिनट मुझे फोर्टी नाइन्थ का क्लियर करने दो, फोर्टी नाइन्थ का ऑप्शन क्या है, क्योंकि जिसने टिक किए हैं वो हो सकता है गलत भी किए जा सकते हैं। फोर्टी नाइन्थ, फोर्टी नाइन्थ का इसने डी ही दिया हुआ है। तो क्रॉस स्लोप, क्रॉस स्लोप तो कहते हैं, ये दो टर्म्स जो हैं ये इतनी कॉमन नहीं यूज़ की जाती, इसलिए मैंने इसको चेक किया है। स्लोप तो कहा ही जाता है इसको, ठीक है। तो ये पचास क्वेश्चन हमने इस वीडियो में कवर किए हैं। अगली वीडियो में हम इससे आगे के क्वेश्चन करेंगे। मैं आपको, आप यहाँ तक पहले क्वेश्चन जो है अच्छे से याद कर लीजिए, अच्छे से इसको बार बार देखिए। अब आगे मैं इक्यावन के आगे के क्वेश्चन जो है वो स्टार्ट करूँगा, या ये इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं आपको पेपर के अंदर दिखने वाले हैं, क्योंकि ये कॉमन क्वेश्चन है। इसके ये क्वेश्चन तो मतलब बेसिक क्वेश्चन है, बेसिक्स अगर वो आप उनका फोकस बेसिक्स पे ही होगा, बेसिक के ही क्वेश्चन वो पूछेंगे। जो आप वेबसाइट्स देख रहे हो उन पे भी यहीं से बुक जो है, यहीं से जो है मल्टीपल चॉइस जो है उन्होंने अपलोड किए हुए हैं। तो आप इस बुक को अच्छे से पढ़ लीजिए, आपका अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा, ठीक है। Thank you very much for watching this video. God bless you all.